बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ बेटा आप सब घर पे सेहत व आफ़ियत से होंगे। ये वीडियो जमात चारुम यानी कि फोर्थ क्लास के लिए है। पिछली वीडियो में हमने लेसन नंबर वन यानी सबक नंबर एक, जिसका नाम था सोने का अंडा, ये हमने देखा था, जिसमें देखा था बाखर लालच में आकर उसने अपनी मुर्गी को पेट चाक कर डाला और उसे कुछ भी हासिल नहीं हुआ, सिर्फ और सिर्फ पर और गोश्त ही उसे हासिल हुआ। मुर्गी के पेट में जो सोने के अंडे थे वो उसे हासिल नहीं हो सके। किस वजह से? क्योंकि उसका लालच बढ़ता गया। हमने अक्सर सुना है कि लालच बहुत बुरी बला है, इसलिए हमें क्या करना था, इस सबक से हमें क्या सीख हासिल हो रही थी कि हमें लालच कभी भी नहीं करनी चाहिए। अल्लाह ताला जो कुछ हमें दिए हैं उसी में हमें हंसी खुशी से अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। अगर हम लालच करेंगे तो हमारा भी अंजाम बाखर की तरह होगा। क्या आप ऐसा चाहते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं, है ना। हमें लालच नहीं चाहिए, बल्कि जो कुछ अल्लाह ने हमें दिया है उसी में हमें हंसी खुशी से अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। ठीक है, तो लालच करना बहुत बुरी भला है। तो इसमें सबक के बाद हम क्लास वर्क में लिखेंगे पहला बिट अल्फाज माने ख़रीदना, मोल लेना। ख़रीदना यानी कि मोल लेना। रफ्ता रफ्ता, आहिस्ता आहिस्ता। पेट चाक करना, पेट चीरना। फ़रोख्त करना, बेचना। ख़रीदना यानी मोल लेना, फ़रोख्त करना यानी कि बेच देना। लालच, हिर्स, तमा। हाथ धोना, नुकसान उठाना, खो देना। हाथ धोना यानी कोई गंदे हुए हाथ है तो धोना, वो मतलब नहीं है यहाँ पर, बल्कि नुकसान उठाना। बाखर को किस चीज़ से हाथ धोना पड़ा था? मुर्गी से भी और सोने के अंडे से भी उसे अपना हाथ धोना पड़ा था, क्योंकि बाखर ने मुर्गी का पेट चाक कर डाला था। वो मतलब है यहाँ पर नुकसान उठाना, खो देना। नेक्स्ट जो है, सोचिए और बताइए। लालच कैसी चीज़ है बताइए। सबक समझ में आया है ना आप सबके? हाँ तो बताइए। तो लालच बहुत बुरी चीज़ है। लालच करने से क्या नुकसान होता है? लालच करने से हमेशा हमें ज़िल्लत का सामना करना पड़ता है। मुर्गी का पेट चाक करके बाखर को क्या मिला? कुछ नहीं मिला, सिर्फ बाखर के हाथ में गोश्त और पर ही मिले। ठीक है, नेक्स्ट जो है तहरीरी मश्क है, राइटिंग प्रैक्टिस आपको करनी है। ये अलिफ बिट जो दिया हुआ है इसमें इन अल्फाज की जमा लिखिए, यानी इसको वाहिद में दिया गया है तो उसे आपको क्या करना है, जमा में लिखना है। यानी कि वाहिद यानी सिंगुलर में दिया है तो उसे प्लूरल में लिखना है। ज़माना, ज़माने।
बात बातों, मुर्गी मुर्गियों, खुशी खुशियों, अंडा अंडे। आया ना समझ में? क्या करना है हमें यहाँ पे? वाहिद अल्फाज दिए गए हैं तो उसकी हमें जमा यहाँ पर बनाना है, ठीक है ना? इसे आप टेक्स्ट बुक में ही लिखिए। अगर किसी के पास टेक्स्ट बुक नहीं है तो आप ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसे आप अपने क्लास वर्क में मुकम्मल कर लीजिए, ठीक है? नेक्स्ट बिट जो है बे बिट, दिए गए जुमलों को नीचे लिखे सही अल्फाज से मुकम्मल कीजिए। यानी यहाँ पर जो जुमले दिए गए हैं उसे क्या करना है आपको? सही अल्फाज से मुकम्मल करना है। यहाँ पे अल्फाज भी दे दिया गया है आपको, देखिए, खूबसूरत आदमी रोज़ाना। तो इसमें कौन से जुमले में कौन सा लफ्ज़ आएगा वो आपको यहाँ पर लिखना होगा, ठीक है। पहला जो है, मुर्गी डैश सोने का एक अंडा देती थी। क्या देती थी? रोज़ाना। मुर्गी क्या करती थी? रोज़ाना एक सोने का अंडा देती थी। अब बाखर अमीर डैश बन चुका था। खूबसूरत ये आदमी आदमी बन चुका था। इसने अपने लिए एक बड़ा और डैश घर ख़रीदा। बड़ा और खूबसूरत घर उसने अपने लिए ख़रीदा। किसने? बाखर ने ख़रीदा। नेक्स्ट जीम बिट जो है, दिए गए जुमलों पर सही या गलत का निशान लगाइए। यानी यहाँ पर जो जुमले दिए गए हैं क्या वो सही है या गलत है, उसका निशान हमें लगाना है। बताइए मुझे। पहला जो है, मुर्गी रोज़ाना सोने का एक अंडा देती थी, क्या ये सही है या गलत है? जी, ये जुमला सही है। बाखर सोने के अंडे को घर घर जाकर बेचता था, क्या ये जुमला सही है? बताइए। नहीं, जबकि वो बाजार जाकर अंडा सोने का जो था उसके पास वो उसे बेच दिया करता था। कहाँ पर? बाजार जाकर। इसलिए ये जुमला क्या है? गलत है, ठीक है। पहला जुमला जो है वो सही है और दूसरा जो है वो गलत है। तीसरा जो है, मुर्गी का पेट चाक करने के बाद इसको बहुत से अंडे मिले, क्या ये सही है जुमला? नहीं, बिल्कुल गलत है, क्योंकि मुर्गी का पेट चाक करने के बाद बाखर को सिर्फ और सिर्फ गोश्त और पर ही मिले, अंडे उसे नहीं मिले। तो ये जुमला गलत है। गुड। नेक्स्ट, दिए गए सवालात के मुख्तसर से जवाब लिखना है आपको। यहाँ पे क्या करना है, सिर्फ मुख्तसर शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स लिखना है आपको। बताइए, बाखर ने क्या पाला? बाखर ने मुर्गी को पाला। बाखर पहले कैसा आदमी था? बताइए। बाखर पहले बहुत गरीब आदमी था। सोने के अंडे का बाखर क्या करता था? क्या करता था? सोने के अंडे को बाखर बाजार ले जाकर फरोख्त करता था, ठीक है। ये बहुत ही मुख्तसर से सवाल जवाब है। इसके बाद आप देखेंगे कि दिए गए सवालात के तफसील से जवाब लिखिए। आपको इसमें आपको तफसील से लिखना है।
जैसे कि यहाँ पर मैं लिखी हूँ, पहले जो लिख रहे हैं आप क्लास वर्क में, पहले हुर्फ़ तहजी लिखना है, हुर्फ़ के जुज़ लिखना है, फिर दो चश्मी है से मिलकर बनने वाले हुर्फ़ आपको लिखने हैं। उसके बाद आपको दो हुर्फ़ी, तीन हुर्फ़ी, चार हुर्फ़ी, जोरदार और गैर जोरदार अल्फाज लिखने के बाद फिर मैं इसमें आपको कुछ सवालात लिखाई थी, पांच सवालात, जैसे कि आपका नाम क्या है, आपके वालिद का, वालदा का, हम्म, आपके स्कूल का और आपके ज़िले का। वो सवालात के बाद ये पहला सबक लिखना शुरू कीजिए। क्या नाम था उसका? सोने का अंडा। इस तरह से आपको अल्फाज माने लिखने हैं। फिर इसके बाद में जो हम मुख्तसर सवालात देखिए वो आपको ऐसा लिखना है। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर उसके बाद में आप मुकम्मल करना, ठीक है। तो अगर टेक्स्ट बुक नहीं है तो कोई टेंशन की बात नहीं है बेटा, आराम से जब तक आपकी टेक्स्ट बुक नहीं आती है तब तक आप जो बिट्स आपको टेक्स्ट बुक के हैं वो आप क्लास वर्क में लिख सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर बता रही हूँ तो आपको टेक्स्ट बुक की भी ज़रूरत नहीं है यहाँ पे अभी क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मैं सवाल के साथ जवाबात है, इसे आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट जो है, तफसील से जवाब लिखिए। सोने का अंडा मिलने के बाद बाकर कैसा आदमी बन गया? बताइए कैसा बन गया? हाँ, सोने का अंडा मिलने के बाद बाकर शहर का सबसे अमीर आदमी बन गया, ठीक है। दूसरा जो सवाल है, बाकिर के दिल में लालच क्यों आया? किस लिए आया? बाकिर के दिल में लालच इसलिए आया कि वह मुर्गी का पेट चाक करके तमाम सोने के अंडे निकालकर शहर का अमीर तरीन आदमी बनना चाहता था, इसलिए बाकिर के दिल में लालच आ गया था। मुर्गी का पेट चाक करके बाकिर को क्या मिला? बताइए, यानी मुर्गी का पेट काटने के बाद बाकिर को क्या मिला? मुर्गी का पेट चाक करके बाकिर को सिर्फ गोश्त और पर ही मिले। क्या मिले? सिर्फ गोश्त और पर ही मिले। बाकिर की मुर्गी और दूसरी मुर्गियों में क्या फ़र्क था? क्या फ़र्क था बाकिर की मुर्गी में और दूसरों की मुर्गियों में? बाकिर की मुर्गी और दूसरी मुर्गियों में यह फ़र्क था कि बाकिर की मुर्गी सोने का अंडा देती थी। क्या थी? बाकिर की जो मुर्गी है वो सोने का अंडा देती थी, बाकी की जो दूसरी मुर्गियाँ थी वो खाली नॉर्मल अंडा दिया करती थी, जो हम आमलेट बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आखिरी सवाल है, लालच का अंजाम कैसा होता है? कहानी के मुताबिक बताइए, यानी हम जो सबक पढ़े हैं उसके बता मुताबिक ही बताएंगे कि लालच का अंजाम बहुत बुरा होता है, हमें अपनी चीज़ों से हाथ धोना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट जो है आपको क़वायद है ग्रामर, उसमें जो फर्स्ट दिया गया है इस्म। इस्म किसे कहेंगे? नाउन, इंग्लिश में उसे नाउन कहते हैं। Urdu में इसकी तारीफ़ हम लिखेंगे, किसी शख्स, जगह, चीज़ या जानवर के नाम को इस्म कहते हैं। किसे कहेंगे? किसी शख्स या किसी जगह या किसी चीज़ या जानवर के नाम को हम क्या कहेंगे? इस्म कहते हैं। जैसे यहाँ पे मिसाल के तौर पर बताया गया है अहमद, ये किसी शख्स का नाम है। हैदराबाद, ये जैसे जगह का नाम है। चीज़ यानी कलम, और जानवर यानी कि शेर। तो किसी भी नाम को हम क्या कहेंगे? इस्म कहते हैं। तो यहाँ पर आपका लेसन पूरा मुकम्मल हो रहा है। तो यहाँ तक आपको अपने नोट्स कंप्लीट कर लेने हैं। जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह हाफिज़।